इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं how to file the ITR for the salary person for the assessment year तेईस और चौबीस। जी हाँ, जिनके पास में Form 16 है या फिर जिनके पास Form 16 नहीं भी है, वो भी सैलरी वाला बंदा कैसे अपनी ITR फिलअप कर सकता है, कैसे उसको एक ITR का करेक्ट फॉर्म यहाँ पे चूज आउट करना है, कैसे उसको अपना एचआरए कैलकुलेट करना है, कैसे अदर जो अलाउंसेस होती है उसकी डिडक्शन वगैरह लेनी है, कहाँ पे वो अपना टैक्स बचा सकता है, कौन सी उसको टैक्स रिज्यूम यहाँ पे सेलेक्ट करनी है, स्टेप बाय स्टेप पूरा लाइव वीडियो दिखाने वाला हूँ। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखेगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से बताना चाहूंगा, अगर आप लोग एक टेक एक्सपर्ट के माध्यम से बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर अपनी ITR फिलअप कराना चाहते हो तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले काम आपको क्या करना पड़ेगा, एक चेकलिस्ट बनानी पड़ेगी। मान लीजिए अगर आपके पास में Form 16 है, अगर आपका एम्प्लॉयर बेसिकली टीडीएस वगैरह काटता है तो आपको हर साल जो है मिड मई या फिर जून मंथ तक यहाँ पे जो है आपको Form 16 इशू कर दिया जाता है। Form 16 जनरली यहाँ पे एम्प्लॉयर ही बेसिकली इशू करता है और उसके अंदर सारी डिटेल्स होती है कि कितना टीडीएस आपका जो है गवर्नमेंट को जमा कराया गया है। इसके अलावा गाइस अगर आप कोई ऐसी छोटी मोटी कंपनी के अंदर काम करते हैं जहाँ पे Form 16 वगैरह इशू नहीं होता, टीडीएस वगैरह भी नहीं करता, तो या तो आपकी सैलरी आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दी जाती है या फिर आपको कैश के अंदर प्रोवाइड कर दी जाती है। तो गाइस आपको क्या करना है, सिंपली अप्रैल 2022 से लेकर मार्च 2023 तक आपको कैलकुलेट करना है कि मुझे टोटल के अंदर एक्चुअल के अंदर कितनी यहाँ पे सैलरी मिली है। इसके अलावा गाइस आपको आईटी पोर्टल के ऊपर एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। इसके लिए गाइस आपको income tax की वेबसाइट के ऊपर जाना है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने का मतलब ये नहीं कि हर साल आपको ITR भरनी पड़ेगी, एक बार यहाँ पे जरूर रजिस्टर कर लीजिएगा। उसके बाद में गाइस सबसे पहला जो काम आपको करना है, ई फाइल वाले सेक्शन के अंदर जाना है। यहाँ पे मिलेगा बेसिकली आपको Form 26 है, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको सिंपली जो असेसमेंट है 23 और 24 और एचटीएमएल व्यू करके सिंपली आपका जो Form 16 होगा उसके साथ में आपको एंट्रीज यहाँ पे मैच करनी है कि प्रॉपर आपका टीडीएस यहाँ पे अपडेट हो रखा है कि नहीं हो रखा, क्योंकि अगर आपका टीडीएस यहाँ पे Form 26 एस के अंदर नहीं दिखा रखा तो आप उसको यहाँ पे क्लेम नहीं कर पाओगे। दूसरी चीज गाइस, आपको सर्विस वाले टैब के अंदर जाकर यहाँ पे मिलेगा एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट, ये भी आपको चेकआउट करना है। Annual information statement guys simply ये बताता है कि आपके पैन कार्ड के अगेंस्ट में गवर्नमेंट के क्या पास में क्या क्या इन्फॉर्मेशन। अगर आपका टीडीएस कटा हुआ है तो यहाँ पे आपको सैलरी दिखाएगा, अगर आपके पास में सेविंग अकाउंट है तो उसका इंटरेस्ट दिखाने वाला है, एफडी करा रखी है तो उसका इंटरेस्ट दिखाएगा, अगर म्यूचुअल फंड या स्टॉक मार्केट के अंदर पैसे निवेश किए थे वहां पे आपने यूनिट्स वगैरह बेचे हैं तो यहाँ पे आपको एंट्रीज दिखाने वाला है। कोई भी बिजनेस की रिसिप्ट हुई है तो आपको एंट्रीज दिखाने वाला है। कहीं पे बैंक से बहुत ही ज़्यादा कैश डिपॉजिट किया है, कैश विड्रॉल किया है, ये सारी चीज़ें गाइस आपको एआईएस के अंदर दिखाने वाला है। तो देखिए अगर आपकी सैलरी की इनकम है और साथ में अगर आपने म्यूचुअल फंड्स या फिर मान लीजिए स्टॉक मार्केट के अंदर स्टॉक्स वगैरह बेचे, उससे अगर आपने प्रॉफिट कमाए तो आपको ITR 1 फाइल नहीं करना, उसकी जगह आपको ITR 2 फाइल करना है। लेकिन इन जनरल केस अगर आपकी केवल सैलरी या फिर कोई अदर इनकम है तो सिंपली आप ITR 1 के साथ में प्रोसीड कर सकते हो। इसके अलावा गाइस आपको ये भी चेक करना है कि आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे प्री वैलिड होना चाहिए। प्रोफाइल के अंदर जाकर आपको माई बैंक अकाउंट्स के अंदर एक बैंक अकाउंट सिंपली अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड देकर ऐड करवाना है। जरूरी ये नहीं है कि यहाँ पे हमें हमेशा आपको सैलरी वाला अकाउंट ऐड करना है, आप कोई भी अकाउंट यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट्स भी बेसिकली यहाँ पे ऐड करा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पहले इस फाइलिंग को हम लोग शुरू करते हैं। तो ई फाइल के अंदर जाना है, income tax return, file income tax return, यहाँ पे सिंपली आपको 23 और 24 सेलेक्ट करना है, ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, स्टार्ट न्यू फाइलिंग।
स्टेटस हमेशा इंडिविजुअल रखिएगा, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। आपका इस फॉर्म पूछेगा तो ITR 1 सेलेक्ट करना है। अगर आप मान लीजिए स्टॉक मार्केट और यहाँ पे म्यूचुअल फंड में डील करते थे तो ITR 2 के साथ में जा सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको प्रोसेस विद ITR 1 करना है, लेट्स गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है। आपसे पूछा जाएगा रीजन क्यों फाइल करना चाहते हो, सिंपली अदर्स बटन के ऊपर क्लिक कीजिए, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो गाइस आपका पूरा एक शेड्यूल खुल जाता है, एक एक करके आपको इसको कंफर्म कराना है। शुरुआत करते हैं हम लोग पर्सनल इन्फॉर्मेशन से। सो गाइस यहाँ पे आता है simply nature of the employment. तो देखिए अगर आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और पेंशनर भी देखने को मिल जाएंगे गवर्नमेंट रिलेटेड। लेकिन अगर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे आपको सिंपली अदर वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फाइलिंग सेक्शन के अंदर हमेशा 139 सबसेक्शन बाय डिफॉल्ट ही रहेगा। थोड़ा सा नीचे आ जाइए। आप गाइस पूछेगा क्या आप न्यू टैक्स रिजीम यहाँ पे अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो देखिए यहाँ पे आपको ऐसे दिमाग लगाना है। अगर आपके पास में डिडक्शन है, अपना Form 16 उठाइए, वहाँ पे अगर आपको दिख रहा है एटीसी के अंदर आपने डिडक्शन ले रखी है, एटीडी के अंदर आपने डिडक्शन ले रखी है, एटीजी के अंदर आपने डिडक्शन ले रखी है, उसके अलावा आपके कोई बहुत सारे अलाउंसेस वगैरह भी है, तो उस केस में इस ऑप्शन को आपको सिंपली नो करना है। जी हाँ, तो अगर आप डिडक्शन और ये सारे जितने भी टैक्स के बेनिफिट होते हैं वो अगर आप लेना चाहते हैं तो सिंपली आपको इसको नो करना है। लेकिन लेट सपोज आपकी जो सैलरी जो है अगर 5 लाख के नीचे है या 5 लाख के बियॉन्ड भी है, लेकिन आपके पास में कोई भी यहाँ पे जो है डिडक्शन वगैरह अवेलेबल्स नहीं है, आपने सीधा पहले से ही by default new tax regime यहाँ पे अडॉप्ट कर रखा था, एम्प्लॉयर को भी बता रखा था, साथ में आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट या कुछ भी ऐसा नहीं कर रखा जिससे आपको टैक्स का बेनिफिट मिल सके, तो उस केस में गाइस आपको सिंपली येस करना। अब गाइस आती है यहाँ पे बैंक डिटेल्स, तो जो हम लोगों ने बैंक डिटेल्स ऐड कराई थी ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको वैलिडेट दिखा देगी, सिंपली इसको कंफर्म कराना। अब गाइस पहला आता है हमारा सिंपली ग्रॉस टोटल इनकम, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा, आपको इसको स्किप करना है। अब गाइस आपको यहाँ पे चार शेड्यूल खुल जाएंगे, इनकम फ्रॉम द सैलरी मिल जाएगा आपको, income from the house property, other sources, ये तीन मेजर आपको शेड्यूल मिल जाएंगे और लास्ट में आपको एग्जेम्प्ट इनकम मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं हम लोग सिंपली सैलरी के साथ में, यहाँ पे आपको एडिट करना है। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे जो सैलरी आपको इंसर्ट करनी है वो सिंपली आपको अपनी ग्रॉस सैलरी इंसर्ट करनी पड़ेगी। अपना Form 16 आप पिकअप कर सकते हैं, उसके अंदर ग्रॉस सैलरी के सामने जितना अमाउंट डला हुआ है उतना ही अमाउंट यहाँ पे लीजिएगा। लेकिन लेट सपोज अगर आपके पास में Form 16 नहीं है तो अप्रैल 2022 से लेकर मार्च 2023 तक की आपको टोटल कितनी सैलरी मिली है, चाहे कैश में मिली है चाहे बैंक में मिली है, टोटल उसको कैलकुलेट करके पूरी की पूरी यहाँ पे डाल दो। मान लीजिए बीस हज़ार रुपये सैलरी आप अर्न करते थे तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। बाद में गाइस थोड़ा सा अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एग्जेम्प्ट अलाउंस का कॉलम। अगर आपको गाइस अपनी कंपनी जो है एचआरए वगैरह प्रोवाइड करती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सेक्शन 13 सब सेक्शन 13 ए जो कि हाउस एक्सपेंडिचर का होता है, एचआरए का होता है, वो आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अपना Form 16 उठाइए, उसके अंदर एचआरए में जितना भी कॉलम डला हुआ है जो भी आपके एम्प्लॉयर ने आपको प्रोवाइड कर रखा है वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। अगर इसकी आपको कैलकुलेशन लगानी है कितना मैं एलिजिबल हूँ तो उसके ऊपर भाई अपन लोगों ने एक सेपरेट पूरा वीडियो बना रखा है, इसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, जिसमें गाइस आप ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल कैलकुलेटर यहाँ पे यूज में ले सकते हो।
इसके अलावा गाइस आपको और कोई भी अलाउंसेस मिलते हैं लेकिन आपको समझ नहीं आता है कि किस टाइप के कहाँ पे मैं डालूँ, तो यहाँ पे आपको सिंपली एक एनी अदर का भी कॉलम मिल जाएगा। यहाँ पे सिंपली डालिए एज पर Form 16 और गाइस जितने भी आपको अलाउंसेस वगैरह यहाँ पे मिल रहे हैं अपने Form 16 के अंदर जो दिखाई दे रहे हैं वो सिंपली आप यहाँ पे इंसर्ट करवा सकते हैं। और गाइस अगर आपको यहाँ पे कैश में Form 16 वगैरह नहीं मिलता तो कोई भी अलाउंसेस डालने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में गाइस नीचे आता है प्रोफेशनल टैक्स। अगर आपका प्रोफेशनल टैक्स डिडक्ट होता है बारह सौ चौबीस सौ रुपये के समथिंग होता है तो वो आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं, वरना इसको सिंपली सेव करा दीजिए। उसके बाद में गाइस हमारा जो अगला कॉलम है वो हाउस प्रॉपर्टी का है। अगर आपने होम लोन ले रखा है अपनी खुद की प्रॉपर्टी के ऊपर ही, तो उसमें ईएमआई के रूप में आप जो भी इंटरेस्ट पेमेंट करते हैं बैंक को पूरे साल भर के अंदर, उसका दो लाख तक का डिडक्शन आपको interest payable on the borrow capital वाले कॉलम के अंदर मिल जाता है। अगर guys let suppose home loan नहीं ले रखा है या आपकी मान लीजिए प्रॉपर्टी लेट आउट है, यानी कि आपने किराए पे चढ़ा रखी है, तो जितना भी आपको रेंट मिलता है वो पूरा का पूरा रेंट आप यहाँ पे डाल सकते हैं, उसके टैक्सेस वगैरह डाल सकते हैं और उसके ऊपर भी लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट पेबल है उसका क्लेम भी आप यहाँ पे दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद में गाइस अगला जो कॉलम आता है income from the other sources का आता है। इसके अंदर आपको बाय डिफॉल्ट ही थोड़ी चीजें प्रीफिल्ड मिलेगी, जैसे बैंक का इंटरेस्ट वगैरह हो गया। साथ में गाइस यहाँ पे आपको सिंपली ऐड अनदर बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो पहला कॉलम आपको मिलेगा सेविंग अकाउंट से इंटरेस्ट। अपने फॉर्म 26 जो एएस है उसके अंदर भी देख सकते हैं, एआईएस के अंदर भी देख सकते हैं, आपको सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट यहाँ पे दिख जाएगा, या आप खुद भी कैलकुलेट लगा सकते हैं बैंक का स्टेटमेंट डाउनलोड करके। तो जितना भी आपका इंटरेस्ट है वो यहाँ पे आप सिंपली पुट आउट कर सकते हैं। एफडी करा रखी है उसका इंटरेस्ट अगर आपको मिलता है तो वो इंटरेस्ट आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आप नीचे जाएंगे, अगर आपकी मान लीजिए कोई भी ऐसी अदर इनकम है जिसका कॉलम यहाँ पे नहीं दिए गए हैं, तो यहाँ पे आपको एक एनी अदर का कॉलम मिल जाता है, उसके अंदर सिंपली अपनी इनकम को पुट आउट कीजिए और एक हल्का सा यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। उसके बाद में गाइस नेक्स्ट जो कॉलम आता है हमारा सिंपली डिविडेंड का आता है। यहाँ पे आपको क्वार्टरली वाइज यहाँ पे डिविडेंड डालना पड़ता है। नॉर्मली आपको अपने जब अपना एआईएस चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको डिविडेंड की एंट्रीज वगैरह मिल जाएगी। बाकी अगर आपने कोई भी स्टॉक्स वगैरह नहीं बेचे तो उसी केस में ITR 1 आप बेसिकली फाइल कर सकते हैं और स्टॉक्स के अगेंस्ट में आपको जो भी डिविडेंड वगैरह मिलते हैं वो आप यहाँ पे सिंपली पुट आउट कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगला कॉलम वो एग्जेम्प्ट इनकम का है। इसके अंदर नॉर्मली ये कॉलम्स यूज में नहीं आते हैं, लेकिन आपको मान लीजिए कोई भी एल आई सी मैच्योर वगैरह हुई है या कोई भी ऐसी चीज़ है, यहाँ पे बहुत सारे आपको सेक्शन वगैरह मिल जाएंगे जो इनकम जो है बेसिकली एग्जेम्प्ट के अंदर आती है, तो उस इनकम को आप यहाँ पे बेसिकली डिस्क्लोज कर सकते हैं और अपनी एग्रीकल्चर इनकम भी पांच हज़ार रुपये तक आप यहाँ पे डिस्क्लोज कर पाएंगे। सारी चीजें हो जाने के बाद में गाइस सिंपली आपको कंफर्म करना है। नेक्स्ट हमारा कॉलम आता है टोटल डिडक्शंस का। तो इसमें पहली शुरुआत होती है हमारी एटीसी के साथ में, जहाँ पे आपको डेढ़ लाख की डिडक्शन अवेलेबल होती है। अगर आपने यहाँ पे मान लीजिए पीपीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट लगा रखी है, अपना मान लीजिए बच्चों की फीस जाती है या पाँच साल की एफडी करा रखी है, इसके अलावा अगर आप एलआईसी का प्रीमियम वगैरह चुकाते हैं तो वो सब कुछ यहाँ पे कलेक्ट कर लीजिए। सबका टोटल मान लीजिए मैक्सिमम केवल डेढ़ लाख आप यहाँ पे एलिजिबल है, तो जितना भी डिडक्शन आप क्लेम करना चाहते हैं वो डिडक्शन सिंपली आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा इस अगला जो कॉलम आता है वो सिंपली बेसिकली जो है एनपीएस स्कीम का आता है। एनपीएस में अगर आपने अकाउंट वगैरह खुलवा रखा है तो अगर आपका एम्प्लॉयर भी यहाँ पे कंट्रीब्यूट करता है, अपना Form 16 उठाइए, उसके अंदर अगर ऐसी कोई एंट्रीज वगैरह है तो एटीसीसीडी टू मिल जाएगा आपको, तो आपको यस करके यहाँ पे अमाउंट डालना है। ऐसा कुछ भी नहीं है तो इसको सिंपली आप नो कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस जो अगला कॉलम आता है एटीडी का, जिसके अंदर आप अपना हेल्थ इंश्योरेंस, अपना प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप डाल सकते हो, पेरेंट्स का भी यहाँ पे डाल सकते हैं, इसको सिंपली आपको यस करना है।
अगला गाइस जो कॉलम है वो सिंपली सेविंग अकाउंट के ऊपर जो आपको इंटरेस्ट मिलता है उसके ऊपर दस हज़ार रुपये तक की डिडक्शन यहाँ पे आपको मिल जाती है, तो इसको भी सिंपली आपको यस करना है। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस आगे जाके ये शेड्यूल यहाँ पे खुलने वाले हैं। तो पहले हम लोग शुरुआत करते हैं एटी डी से। तो यहाँ पे आपको ऐड बटन के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है कि नहीं है। वैसे इसके ऊपर भी हमारा पूरा सेपरेट वीडियो बना हुआ है। हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर गाइस आप अपना जितना भी प्रीमियम जाता है आपके हेल्थ इंश्योरेंस का वो आप डाल सकते हैं। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में आपके जो भी हेल्थ चेकअप के एक्सपेंसेस है up to the five thousand rupees वो आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे मैं आपको एक टैक्स सेविंग टिप्स भी देना चाहूँगा। अगर यहाँ पे आपका हेल्थ इंश्योरेंस भी नहीं है तो उस केस में प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप जरूर यहाँ पे क्लेम कीजिएगा, जो कि एक नॉमिनल एक्सपेंसेस होते हैं हेल्थ चेकअप से रिलेटेड। तो यहाँ पे सीधा आप पाँच हज़ार रुपये या खुद का या फिर अपने पेरेंट्स दोनों में से किसी एक का यहाँ पे आप सिंपली तरीके से क्लेम कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे एटी डबल टी ए का कॉलम मिल जाएगा, जो हम लोगों ने इंटरेस्ट डाला था तो दस हज़ार रुपये तक की यहाँ पे आपको डिडक्शन मिल जाती है, लेकिन जितना आपने इंटरेस्ट डाला था मैक्सिमम उतना ही आपको मिलेगा। तो सिंपली आपको ऐड बटन के ऊपर क्लिक करना है। गाइस अगर आपका खुद का एनपीएस के अंदर कॉन्ट्रीब्यूशन है तो डेढ़ लाख के अलावा जो एटीसी में हम लोगों ने लिया था, यहाँ पे ATCCD sub section one B का कॉलम दिया हुआ है, उसके अंदर आप पचास हज़ार रुपये तक का एडिशनल और यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपने हायर एजुकेशन के लिए यहाँ पे लोन ले रखा है तो उसका इंटरेस्ट का डिडक्शन यहाँ पे आपको बेसिकली मिल जाता है। इसके अलावा गाइस अगर लेट सपोज आपकी कंपनी आपको एचआरए देती नहीं है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे कहीं पे भी रेंट वगैरह के ऊपर रहते हैं, रेंट वगैरह पे करते हैं, अपनी सैलरी जो मिलती है आपको उसी में से अगर आप रेंट का खर्चा देते हैं तो यहाँ पे आपको एटी डबल जी का कॉलम मिल जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको एक टेन बी ए करके फॉर्म भरना पड़ता है। इसके ऊपर अपना पूरा एक सेपरेट वीडियो बना हुआ है, जिसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है टैक्स सेविंग का सैलरी वाले लोगों के लिए। अगर एचआरए नहीं मिलता है तो एटी डबल जी करके ये जो कॉलम है उसके अंदर आप अपना अप टू सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक आराम से यहाँ पे जो है रेंट यहाँ पे क्लेम कर सकते हो। इसके अलावा गाइस अगर आपने कहीं पे डोनेशन वगैरह दे रखा है किसी मंदिर के अंदर, कोई ट्रस्ट के अंदर, तो यहाँ पे आपको एटीजी का कॉलम मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको उस ट्रस्ट का पैन नंबर वगैरह डालना पड़ेगा और यहाँ पे आपको फिफ्टी से लेकर हंड्रेड परसेंट तक की डिडक्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाती है। गाइस ये सारी चीज़ें करने के बाद में आपको सिंपली कंफर्म करना है। नेक्स्ट कॉलम सिंपली आपको टैक्स पेड का मिलेगा। अगर आपका टीडीएस कटा हुआ है सैलरी के अगेंस्ट में तो यहाँ पे आपको फर्स्ट कॉलम के अंदर ही वो चीज़ें दिख जाएगी। सेकंड कॉलम में आपको वो दिखेगा अगर आपका टीडीएस कटा हुआ है बैंक के इंटरेस्ट की वजह से कटा हुआ है या डिविडेंड में कटा हुआ है या किसी और वजह से कटा हुआ है, तो वो सारा टीडीएस यहाँ पे आपको दिखने वाला है। आप अपने छब्बीस एएस के साथ में भी क्रॉस मैच करवा सकते हो। इसके अलावा जो तीसरा कॉलम है, अगर आपने कोई खुद से टैक्स पे किया है, कोई चालान वगैरह पे कर रखा है पहले से, एडवांस टैक्स का पेमेंट किया है, सेल्फ असेसमेंट टैक्स का पेमेंट किया है, तो उसकी एंट्री यहाँ पे आपको मिल जाने वाली है। सिंपली आपको कंफर्म कराना है। उसके बाद में इस लास्ट कॉलम आता है टोटल टैक्स लाइबिलिटी का, तो यहाँ पे सिंपली आपका कंप्यूटेशन होता है। आपने जो भी इनकम दिखाई है उसकी टू पूरी जो टोटल टैक्स की कैलकुलेशन होती है वो यहाँ पे आपको दिखने वाली कि कितना आपका टैक्स बनना है, कितना आपको पे करना है, कितना आपका टीडीएस के साथ में सेटअप होगा। उसके बाद में गाइस सिंपली इसको आपको कंफर्म कराना है, प्रोसेस बटन के ऊपर क्लिक करना है। अगर गाइस आपका टीडीएस ज़्यादा हुआ है कंपेयर टू टैक्स लाइबिलिटी के, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो जाएंगे रिफंड के लिए। लेकिन अगर आपका टीडीएस कम हुआ तो आपको वापस से एक चालान क्रिएट करना पड़ेगा टैक्स का। वो टैक्स कैसे पे करना है सेपरेट वीडियो है उसके ऊपर भी पूरा अपना, उसकी लिंक भी आपको जो है Playlist वाले सेक्शन के अंदर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा।
अब गाइस कुछ नहीं करना, प्रीव्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, फॉर्म कराना है, नीचे जाइए, प्रोसीड टू प्रीव्यू के ऊपर क्लिक कीजिए, ये आपके ITR 1 का पूरा ऑफिशियल फॉर्मेट निकल के आ जाता है। इसको आप डाउनलोड वगैरह भी कर सकते हैं। अब गाइस आपको प्रोसीड टू वैलिडेशन बटन के ऊपर क्लिक करना है। अगर कोई भी एरर हुआ तो यहाँ पे आपको स्क्रीन के सामने दिखाई देगा, वरना guys simply proceed to verification button के ऊपर क्लिक कीजिए, अपना एक आधार OTP डालिए और अपनी ITR को यहाँ पे सिंपली तरीके से सबमिट करा सकते हैं। तो गाइस जैसे आपकी ITR यहाँ पे सबमिट हो जाती है, आप व्यू फाइल जब रिटर्न के अंदर जाएंगे तो इस तरह से यहाँ पे आपको दिखाई देने लग जाती है अपनी ITR, जिसमें गाइस आप अपनी डाउनलोड रिसिप्ट भी कर सकते हैं और डाउनलोड यहाँ पे फॉर्म्स भी कर सकते हैं। तो गाइस ये काफ़ी आसान तरीका है किसी भी सैलरी वाले बंदे के लिए ITR file करना। आप मोबाइल के थ्रू भी कर सकते हो, डेस्कटॉप के थ्रू भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साथ में गाइस बताना चाहूँगा, अगर आप लोग एक एक्सपर्ट की हेल्प लेना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। So guys hope you like this video. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you guys.